दोस्तों अगर आप डाइरिया की समस्या से परिशान हैं बहुत जादा अगर आपको दस्त हो रहे हैं पेट में बहुत जादा मरोड है एठन है या फिर किसी भी तरह की पेट से जुड़ी समस्या है तो गर्मियों के मौसम में अक्सर ऐसा हो जाता है वैसे तो डाइरिया की स पेट में रह रहकर मरोड होने लगती है जिसकी वज़ेसे कभी-कभी उल्टी भी आने लगती है और हमारा कुछ खाने पीने का मन नहीं करता दवाईयां भी हम खाते हैं दवाईयां भी अकसर उल्टी में निकल जाती हैं तो आज मैं कुछ घरेलू उपाए आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तो इस वीडियो को पूरा देखें और बिल्कुल एंड तक देखें आपको बहुत ही बड़िया इसके रिजर्ट्स मिलेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स पहली होम रेमेडी को तियार करने के लिए यहां पर हमें चाहिए होगी चाय की पत सकते हैं उससे चोटे उम्र के बच्चों को आप कोई भी रेमेडी ना दे उसके लिए आप सीधे डॉक्टर को दिखाएं तो यहां पर जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूँ इसके लिए आपको चाय की पती लेनी है आप किसी भी ब्रैंड की जो भी आप घर में यूज करते हो चाय की पती ले ले साथी हमें लेना होगा एक ग्लास के करीब पानी एक मक पानी या फिर एक ग्लास के करीब पानी ले लीजे और आपको क्या करना होगा लगबख एक चमश के करीब चाय की पती लेनी होगी और इस चाय की पती को आप इस तरह से एक ग्लास लगबग 5 मिनिट करी छोड़ दीजे, तो 5 मिनिट करी मैंने इसको इसी तरह से छोड़ दिया था, अब इसके बाद में हम क्या करें गे, इस तरह से एक बड़तन में आप पूरे इसको ट्रांसपर कलें इस तरह से चाय की पत्ती और पानी को हम इसमें डाल देंगे, ये नीच कि पूरी बानी हैं तोई तो हमें खर्लॉपार्ट नही लानी है सिर्क जो कैफू हम आपढ़ना के लानी या कैफीन होता है जो कुछ ऐसे ततव होते है ucky आप ओती जो की तायियो कि डाइया में बहुतते हैं वह सारे की सारे पानी में आ जाएंगे, तो पांच मिनट की पहले आम इसको छोड़ दिया था, इसके बाद में दो से तीन मिनट इसको मेडियम हाई फ्लेम पर बॉयल कर लेंगे, बस जैसे ही दो मिनट पूरे होंगे, तीन मिनट पूरे होंगे, हलका सा जब आपको लगे की उबलने लगा है बस तुरंती गैस को आफ कर दीजेगा, आप चाहें तो इसमें आप थोड़ी सी चीनी भी मिला सकते हैं, मिठास के लिए चीनी भी मिला सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं पी पाते हैं, उनको थोड़ा सा टेस चाहिए, तो आप इसमें चीनी, गुड, खान या फि अगर आप कोई मीठे के बगेर इसको ना पी पाएं तभी आप इसमें चीनी आइट करें, या फिर अगर आप इसको बिना चीनी के पीए, बिना कुछ भी मीठा डाले पीएंगे तो आपको इसके बैस रिजर्ट्स मिलेंगे, तो यहां पर देखिए इसको हमने बॉल कर लि जैसे अगर हमें वामिटिंग बगरा होने लगती है, तो उसकेस में जो कैफीन होता है ब्लैक टी के अंदर वो बहुत हेल्प करता है, लेकिन इस चाय को हमें मॉडरेशन में पीना चाहिए, यानि कि ऐसा नहीं है कि इसको चार से पांच बार आप पी लें, लगबग दिन म इसका जो रिजल्ट है आपको और भी जादा बढ़िया मिलेगा, वो है यहां पर लेमन जूस, लेमन जूस जो होता है आप सभी जानते हैं, इसके अंदर एसेंशल ओइल्स होते हैं, और डाइरिया को रोपने में ये भी बहुत जादा है, तो सिंपली अब हमें क्या करना ह और वो हम इसी चाय में निछोड़कर डाल देंगे, तो बीज वगएरा हटा दीचे उसके बाद में इसको आप इस तरह से चाय में डाल दीचे, और इस चाय को आपको तुरंथ पीना है, सिप शिप करके पीना है, बहुत जादा गरम आपको नहीं पीना है, तो दिन में दो इसी किसाद साथ मैं आपको बता दू, simply अगर आप इस काड़े को नहीं बना पा रहे हैं, ब्लैक टी नहीं बना पा रहे हैं, किसी भी कारण से नहीं पी पा रहे हैं, कोई भी कारण है, वैसे तो यह बहुत जादा एफेक्टेव है, अगर आप इसको पी लेंगे, आपको बह होता है, कि जैसे डाइडिया जबा में होता है, तो हमारे पेट का पानी होता है, वो निकल जाता है, जिसके कारण भी हमें प्रॉब्लम आ सकती है, डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, तो उससे बचने के लिए आप दिन में लगबग 4-5 बार आप नीबु पानी हुआरे नेक्स्त फृंट यहां पर हम अगली रेसेपी शेयर कर रहे हैं, आपके सादी नेक्स्ट home remedy शेयर कर रहे हुँ, जिसमें ग्रीन ती का यूज़ करेंगे, तो पहले हमने बलेक टी बनाई थी हमारे टॉक्सिंदी बनाने आने लाले हैं, ग्रीन ती जो होती है, यह इसके लिए एक पनी तीक करने में हैफुल रहती है, तो ग्रीन टी आसाली के साथ आप पी सकते हैं, आपका वजन भी घटाएगी, पेट भी साफ करेगी, इसके साथ ही अगर आपको डायरिया है तो रोकने में भी बदत करेगी, तो इसके लिए आप एक कप में गरम पानी डा जैसे दिन में खूब पानी पीते रहें, नीबू पानी पीते रहें, इसके साथी डायट में आप दलिया खा सकते हैं, ओट्स ले सकते हैं, खिचडी ले सकते हैं, इस तरहें का हलका खाना आपको खाना है, रोटी बगरा है, भारी खाना है, पूरी पराठे ये साब आपको दो दिन तक किसी भी home remedy को अपनाते हैं मेरी home remedy हो या फिर किसी और की हो और फिर भी अगर आपको आराम नहीं मिल रहा है diarrhea में, lose motion में तो उस case में आप तुरंथ ही तीसरी दिन डॉक्टर को दिखा ले, ये बहुत अच्छा रहता है तो आज की home remedy आपको कैसी लगी लिखकर ज़रू बताईएगा अपनाईएगा फिर मुझे बताईगा कि आपको results कैसे मिले Thank you so much for watching